Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार BCN news के डॉक्टर डॉट कॉम कार्यक्रम में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हमारे साथ है केयर हॉस्पिटल के डॉक्टर प्रशांत भोवते, जो जनरल और लेप्रोस्कोपी सर्जन है। आज हम उनसे बात करेंगे दूरबीन की शस्त्रक्रिया, जो कि लेप्रो लेप्रोस्कोपी सर्जरी जिसे कहा जाता है, उसके बारे में। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका इस कार्यक्रम में हमारे।
धन्यवाद।
आज आप हमारे दर्शकों को बताइए कि दूरबीन से की जाने वाली जो सर्जरी होती है वो क्या होती है, कैसे होती है, क्या मतलब जो लेप्रोस्कोपी जिसे दूरबीन की शस्त्रक्रिया कहा जाता है वो क्या होती है, इसके बारे में विस्तृत से हमारे।
देखिए, शस्त्रक्रिया या आम तौर पर जिसे ऑपरेशन कहते हैं, यह चीरा मारकर हुआ करता था। हुआ करता था ये शब्द मैं इसलिए वापर रहा हूँ क्योंकि अभी दूरबीन की प्रक्रिया आ गई है। अब दूरबीन की प्रक्रिया इसलिए आ गई है क्योंकि इसके काफ़ी फायदे हैं और ये काफ़ी प्रचलित भी हो रही। कोई भी चीज़ आमतौर पर तभी प्रचलित होगी जब इसके फायदे होंगे, अगर नुकसान है तो प्रचलित नहीं होगी। तो जैसे चीरा मारने वाला ऑपरेशन है, ये आज भी किया जाता है, ऐसा नहीं हर चीज़ में दूरबीन ही के ही ऑपरेशन होते हैं, आज भी चीरा मारने वाला ऑपरेशन किया जाता है। लेकिन दूरबीन की शस्त्रक्रिया बोले तो तीन या चार या पाँच छोटे छोटे छेद किए जाते हैं पेट में, जिससे दूरबीन डाली जाती है। अब ये दूरबीन बोले तो एक लंबा रॉड होता है जो सर्जन को या शल्य चिकित्सक को एक छोटी सी चीज, मान लीजिए अगर किसी का बाल है, उसको तीन से चार गुना बढ़ा के दिखाता है। अब ये बड़ी चीज देखने के कारण शस्त्रक्रिया या ऑपरेशन हर चीज बड़ी बड़ी दिखती है और इससे ऑपरेशन काफी सहज, सरल और अच्छे हो गए हैं और इसका पेशेंट को काफी फायदा भी है। इसे आमतौर पर पेशेंट या पेशेंट के मरीज लेजर सर्जरी के नाम से संबोधित करते हैं, लेकिन ये लेजर सर्जरी नहीं है, ये लेप्रोस्कोपिक सर्जरी है, की होल सर्जरी है या दूरबीन की शस्त्रक्रिया है।
बिल्कुल, आ, ये जो सर्जरी होती है ये कौन सी बीमारियों में की जाती है ज़्यादातर?
ज़्यादातर अगर आप मुझे पूछें तो यह शस्त्रक्रिया अपेंडिक्स, पित्त की थैली में पत्थर, हर्निया। अब हर्निया भी तीन प्रकार के होते हैं, नाभि का हर्निया, नाभि के ऊपर का हर्निया, शस्त्रक्रिया किसी ऑपरेशन के बाद होने वाला इंसिजनल हर्निया, इनमें काफी कॉमन है। स्त्रियों में अगर मैं मानूं तो गर्भ गर्भ की शस्त्रक्रिया, ओवरी की शस्त्रक्रिया, हिस्टेरेक्टोमीज, इनमें काफ़ी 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 पॉपुलर है और काफ़ी ज़्यादा की जाती है। आमतौर पर अगर आप पूछे तो ये शस्त्रक्रिया काफ़ी कॉमन है दूरबीन के द्वारा, लेकिन आज 2021 में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हर शस्त्रक्रिया, बड़े से बड़े ऑपरेशन भी दूरबीन के द्वारा किए जा सकते हैं।
बिल्कुल। आ, जो आपने बताया कि बड़े से बड़ी जो सर्जरीज होती है ये आ, मतलब दूरबीन के द्वारा जो होती है, तो इसके क्या फ़ायदे होते हैं, किस तरह से इसको मतलब जैसे हम देखते हैं कि नॉर्मली स्टिचेस लगते हैं तो इसमें वो नहीं लगते होंगे, बाद में वो स्टिचेस निकालना पड़ता है, वो तकलीफ रहती है मरीज़ को, तो इसमें कौन से और ऐसे फ़ायदे हैं?
हाँ, देखिए, हर ऑपरेशन में स्टिचेस लगते हैं, दूरबीन की स्ट्रक्चर शस्त्रक्रिया में भी स्टिचेस लगते हैं, लेकिन अगर एक चीरा मार रहे हैं, मान लीजिए अगर एक 25 सेंटीमीटर का चीरा है, एक सादा ऑपरेशन पेट का अगर करना है तो, तो वो दूरबीन की शस्त्रक्रिया में चार छेदों से किया जाएगा, जिसमें चार से पांच स्टिच लगेंगे। ठीक है, ये एक फर्क है। अब ऑपरेशन करने के बाद में इतना बड़ा चीरा रहता है तो पेशेंट को कहा जाता है कि आप तीन महीने तक भारी सामान ना उठाए, ज़्यादा हिले डुले नहीं, ये ना करे, झुके नहीं, ये सारी चीज़ें होती है। लेकिन दूरबीन की शस्त्रक्रिया में क्योंकि ये शस्त्रक्रिया चार या पाँच छेद से की जाती है, ऐसा कुछ नहीं कहा जाता है। पेशेंट शाम को चलता है, दूसरे दिन दौड़ सकता है, मॉर्निंग वॉक कर सकता है, अपनी रूटीन चीज़ें करते हैं। हमारे देश में यह ज़्यादा प्रचलित है रिश्तेदारों के साथ में भी और पेशेंट के साथ में कि ऑपरेशन के बाद में आराम करो बेटा, आराम कीजिए, ज़्यादा घूमिए मत, गलत चीज़ है। विदेशों में यह शस्त्रक्रिया के बाद में तीसरे या चौथे दिन लोग हॉकी खेलने जाते हैं, फुटबॉल खेलने जाते हैं, जिम जाते हैं, लाइट एक्सरसाइज करते हैं। तो इस शस्त्रक्रिया में ऐसा कुछ नहीं है, सारी चीज़ें की जा सकती है। दूसरा बहुत बड़ा फायदा यह है कि रिटर्न टू अर्ली एक्टिविटी, ये जो मैंने आपको बताया। दूसरा फायदा ये है, देखिए आप जल्दी ठीक होंगे, आप जल्दी काम पे जाएंगे, जल्दी काम पे जाएंगे, घर भी आपका चलेगा, देश भी आगे बढ़ेगा। तो ये सारी चीजें उसके फायदे होने के कारण ही ज्यादा प्रचलित हो जाएगी।
बिल्कुल।
तो ये बहुत सारे फायदे हैं दूरबीन की शस्त्रक्रिया के। एक हर्निया के पेशेंट के बाद में वो तीसरे दिन काम पे जा सकता है।
बिल्कुल। आ, ये जो सर्जरी होती है ये महंगी होती है या कोई भी मतलब आ, आम आदमी भी ये सर्जरी करवा सकता है?
बिल्कुल बिल्कुल, ये आम आदमी भी शस्त्रक्रिया जो दूरबीन की है ये करा सकता है, ये उसकी पहुंच से दूर नहीं है। लेकिन जैसे मैंने आपको पहले बताया कि चीरा मार के अगर ऑपरेशन कर रहे हैं तो आप तीन महीना काम पे नहीं जा रहे, तीन महीना घर पे कुछ नहीं आ रहा, ठीक है। तो लेकिन आप दूरबीन से आ रहे हैं, आप हफ्ता भर में काम पे वापस जा रहे हैं, आप खुद भी कमा रहे हैं, देश में को भी हेल्प कर रहे हैं। सेम प्रकार से ये शस्त्रक्रिया बहुत महंगी नहीं पर थोड़ी महंगी होती है। अब ये क्यों थोड़ी सी महंगी होती है?
जितनी अच्छी कार उतनी अच्छी सेफ्टी, जितना अच्छा घर उतना ज्यादा सेफ्टी। तो जितनी अच्छी दूरबीन रहेगी, ठीक है, दूरबीन भी अलग-अलग प्रकार की होती है, तो जितना ज्यादा अगर दूरबीन अच्छी रहेगी उतना जल्दी आपको सेफ्टी रहेगी, उतना जल्दी आप काम पे वापस जाएंगे, ऑपरेशन में आपकी सेफ्टी रहेगी।
बिल्कुल।
ठीक है, ऑपरेशन ऑपरेशन रहता है, ठीक है, हर ऑपरेशन में कॉम्प्लिकेशन होते हैं, लेकिन जितनी अच्छी दूरबीन रहेगी, जितना अच्छा सर्जन को दिखेगा, उतने कॉम्प्लिकेशन रेट भी कम होते हैं और पेशेंट जल्दी से जल्दी घर जाता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये काफी महंगी है, ये आपकी पहुंच से दूर नहीं है, ये भरोसा रखिए।
बिल्कुल। और लेप्रोस्कोपी सर्जरी होने के बाद मरीजों को कितने दिन आराम करना पड़ता है या मरीजों को अस्पताल में कितने दिन रहना पड़ता है?
अस्पताल में मैक्सिमम वन नाइट। अगर अपन गॉल ब्लैडर की सर्जरी कर रहे हैं या पित्त की शैली, पित्त के थैली की शस्त्रक्रिया कर रहे हैं, तो पेशेंट सुबह आके शाम को जा सकता है अगर वो nagpur का रहने वाले हैं तो। अगर nagpur के रहने वाले नहीं है, बाहर है, थोड़ी हिचकिचाहट, थोड़ी सी शिकन रहती है मन में, तो वो दूसरे दिन जा सकते हैं। इसका मतलब सिर्फ एक रात रुकना है। यही परिणाम हम या हर्निया की सर्जरी में, अपेंडिक्स की सर्जरी में देंगे। ठीक है, कुछ कुछ शस्त्रक्रिया में जो ऑपरेशन के बाद में सात से आठ दिन रहना पड़ता था, वो अभी घट के दो या तीन दिन पे आ गया। तो जल्दी से पेशेंट अपने घर जा सकता है, अपने दोस्तों के बीच जा सकता है, अपने काम पे वापस जा सकता है। तो ये सारी चीजें पेशेंट को जल्दी से जल्दी काम पे लौटने के लिए या अपने नियमित वातावरण में जाने के लिए प्रेरित करती रहती है।
ये ऑपरेशन करने के बाद जो है इन मरीजों ने कौन सा डाइट लेना चाहिए, इस पे कुछ ऐसा रहता है कि ये ना खाए, मतलब रहता है ना, स्टिचेस रहते हैं तो बताते हैं डॉक्टर्स।
यस, ये आपका बहुत ही बहुत ही उचित और वाजिब सवाल है। अब मान के चलिए एक पेशेंट है जिसको कोई बीमारी नहीं, दो प्रकार के पेशेंट रहेंगे। एक पेशेंट है जिसको पहले की कोई बीमारी है, जैसे शुगर है, ठीक है, और या फिर हाइपरटेंशन है, ब्लड प्रेशर की बीमारी है, और एक दूसरे पेशेंट है जो एकदम हेल्दी है, जिनको कोई, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पहले कैटेगरी लेते हैं जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। जिस पेशेंट जिसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई बीमारी नहीं है, कोई खाने का रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप सारा भोजन कर सकते हैं, कोई दाल खिचड़ी खाने की जरूरत नहीं है, रूखा सूखा खाने की जरूरत नहीं है। तो खिचड़ी खा खा खिला खिला के अपन पेशेंट का पूरा मुंह का टेस्ट ही कर देते हैं और पेशेंट वीक हो जाता है। ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है, जो सबके लिए खाना बन रहा है घर पे वही मरीज खा सकता है। अब दूसरी कैटेगरी में आ जाते हैं जिनको ब्लड प्रेशर है, जिसमें पहले से ही खाने में अपन कहते हैं कि नमक कम खाइए, तेल कम खाइए, ठीक है, तो वही चीज रहेगी।
बिल्कुल।
डायबिटीज में आपको मीठा कम खाना है, तो ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है डाइट का। जो आपका पहले नियमित आहार चल रहा था वही आपको नियमित आहार आपका पूरा करना है। दूरबीन की शस्त्रक्रिया के बाद में ऐसा कोई स्पेशल डाइटरी रिस्ट्रिक्शन की कोई जरूरत नहीं रहती, लेकिन पेशेंट टू पेशेंट और सर्जन टू सर्जन ये डिफर करता है। लेकिन आमतौर पर अगर मुझे पूछे तो ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ना चलने फिरने में ना डाइट।
एक, अ, श-, जो सर्जरी है वो सुनने में आता है कि वो दूरबीन की, द्वारा की जाती है, जिसे बेरियाट्रिक सर्जरी कहा जाता है। तो ये सर्जरी क्या है, कौन मतलब किन लोगों में ये सर्जरी होती है, क्या बताना चाहोगे?
देखिए, बेरियाट्रिक का मतलब है मोटापा, और भारत आज सबसे ज्यादा मोटापे की सर्जरी, मोटापे से ग्रसित है। अब 40 वर्ष की आयु के बाद में मैं स्त्री को लूंगा। स्त्री सर्जरी के पहले या शादी के पहले, सॉरी शादी के पहले एकदम फिट रहना चाहती।
बिल्कुल।
शादी और बच्चे हो गए तो उसके बाद वो फिट नहीं रहना चाहती, बिकॉज वो अपने घर गृहस्थी में बहुत बिजी हो जाती है, ठीक है। तो उसके कारण उसका वेट बढ़ते रहता है, फिर वो थायराइड की ग्रसित बीमारी से ग्रसित हो गई तो और वजन बढ़ते रहता है। एक बार वो ऐसे उम-, अ, उम्र पे आ जाती है 50 से साल के या 45 साल के बाद में, जब वो खुद की जिंदगी जीना चाहती है, क्योंकि तब बच्चे बड़े हो गए, लेकिन मोटापे की वजह से वो खुद की जिंदगी चाहे शारीरिक हो या पर्सनल हो, वो जी नहीं पाते, वो खुश नहीं रह सकते। ऐसे समय में बेरियाट्रिक सर्जरी का काम आता है। लेकिन बेरियाट्रिक सर्जरी, ये जो सर्जरी है, इसमें पेट को आधा किया जाता है, पेशेंट की भूख मर जाती है और पेशेंट का रैपिडली वेट लॉस होता है। लेकिन ये सिर्फ सर्जरी करने से ही इसका सक्सेसफुल नहीं होता है, इसमें पेशेंट का भी सहभाग उतना ही रहता है, क्योंकि ये सर्जरी, बेरियाट्रिक सर्जरी में एक्सरसाइज, डाइट और सर्जरी ये लास्ट में आती। तो पेशेंट को सर्जन के साथ में बैठ के एक स्पेशल डाइट बनाना पड़ता है, एक्सरसाइज का मॉड्यूल बनाना पड़ता है, एक्सरसाइज कैसे करना चाहिए, कितनी करना चाहिए, और फिर सर्जरी को अंडरगो करना चाहिए। बेरियाट्रिक सर्जरी के काफी फायदे हैं। मोटापा तो कम करता ही है, साथ में स्नोरिंग कम करता है, जो गले में स्थूलपना दिखता है वो कम हो जाता है, एक नया उत्साह आता है, घुटनों के दर्द कम हो जाते हैं। अब बेरियाट्रिक सर्जरी के पेशेंट कहते हैं कि हमें घुटनों में बहुत दर्द है, बहुत दर्द है। ऑफकोर्स दर्द तो रहेगा ही, सारी बिल्डिंग किस पे खड़ी है?
बिल्कुल।
पेट, पैरों पे खड़ी है।
पैरों पे।
तो जैसे ऊपर का वजन कम होगा एक्सरसाइज और डाइट और सर्जरी के बाद में, तो वैसे घुटनों का भी दर्द कम होगा, कमर का भी दर्द होगा, आपका शारीरिक और मानसिक तनाव दोनों कम हो जाएंगे और काफी प्रसल्लित प्रफुल्ल रहेंगे आप। अब आते हैं, एक जेनेटिक रहता है कि किसी किसी के घर पे ही मोटापे की पीढ़ी दर पीढ़ी पीढ़ी दर पीढ़ी आ रहा है। अब ये जो पेशेंट्स होते हैं इनमें भी बेरियाट्रिक सर्जरी काम आता है, लेकिन मैं वापस आता हूं, ये दोनों चीजें जो होती है, सर्जरी प्लस पेशेंट का मोटिवेशन कि मैं डाइट रिस्ट्रिक्शन भी करूंगा और मैं एक्सरसाइज भी करूंगा। अगर bariatric surgery diet restriction plus मोटिवेशन के साथ में की जाए, एक्सरसाइज के साथ में की जाए, तो इसके काफी काफी हद तक बहुत लंबे समय तक अच्छे फायदे होते हैं।
बिल्कुल, सर्जरी के बाद जो है मरीजों को जो है मतलब जिन्हें वेट लॉस करना रहता है, ये सर्जरी होती है, उसके बाद एक्सरसाइज जो है वो कंटिन्यू करना, मतलब किस तरह की एक्सरसाइज दी जाती है आपके?
सारे सारे एक्सरसाइज की जाती है। देखिए, मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल बताता हूं। आप सब लोग मॉर्निंग वॉक को जाते होंगे, ये मुझे पता है, पिछले कई सालों से जाते होंगे, मुझे पता है, लेकिन आपके आजू बाजू में और खुद को देखिए कि आपने कितना वेट लॉस किया है।
बिल्कुल।
अगर आप सोच रहे होंगे तो आपका आंसर है हाँ, मैंने तो वेट लॉस किया ही नहीं, मैं तो पांच साल से चल रहा हूं, लेकिन मैंने तो वेट लॉस किया ही नहीं। वो इसलिए है क्योंकि चलना, गार्डन में चलना या मॉर्निंग वॉक करना, ये प्रक्रिया सिर्फ हार्ट की एक्सरसाइज के लिए अच्छी है। ये आपका कार्डियक आउटपुट बढ़ा रहे हैं हार्ट की एक्सरसाइज के लिए। ये वेट लॉस के लिए सर्जरीज नहीं है। वेट लॉस के लिए सर्जरीज एक अलग प्रकार की वेट एक्सरसाइज रेजिमेन होती है, ठीक है, जिसके लिए आपको जिम का या कसरत का उपयोग वो लेना पड़ता है, हेल्प लेना पड़ता है। जब ये दोनों चीजें साथ साथ चलती है तब वेट लॉस होता है। डाइट 80% इज डाइट, आपका 80% डाइट होता है, 20% इज एक्सरसाइज। हमारे भारतीय खाने में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत ज्यादा होती है। हम सुबह पोहा खाते हैं, उपमा खाते हैं, चाय पीते हैं, ब्रेड खाते हैं, रोटी खाते हैं, चावल खाते हैं, सब कार्बोहाइड्रेट खा रहे हैं। हमारी ज्यादातर पॉपुलेशन वेजिटेरियन है। हम सोचते हैं कि अंकुरित दालों से और पनीर से हमें प्रोटीन मिल जाएगा, गलत बात है। हमें बिल्कुल प्रोटीन नहीं मिलता है इसमें से, हमें मिलता है सिर्फ कार्बोहाइड्रेट। और कार्बोहाइड्रेट और फैट का डाइट जो भारतीय संख्या में बहुत ज्यादा है, उससे हमारा वेट गेन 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 होते रहता है। हमें प्रोटीन चाहिए वन ग्राम पर केजी बॉडी वेट। तो अगर मान के चलिए कोई व्यक्ति 50 किलो का है तो उन्हें 50 ग्राम प्रोटीन खाना है। अब अगर वेजिटेरियन है तो 50 ग्राम प्रोटीन कहाँ से आएगा? कहीं से नहीं आएगा। अगर वो नॉन वेजिटेरियन है और कह रहे हैं कि हम हफ्ते में तीन अंडे खा रहे हैं, तो एक अंडे में साढ़े तीन ग्राम प्रोटीन होता है। आपने तीन अंडे खाए, दस ग्राम प्रोटीन हो गया। लेकिन आपने कार्बोहाइड्रेट बहुत ज्यादा खा लिए, आपने पूरा पोहा खा लिया, आपने पूरा उपमा खा लिया, आपने एक समोसा खा लिया, एक समोसा साढ़े तीन सौ कैलोरीज का होता है। आपने हफ्ता भर जो वॉकिंग की है सब चलेगी। तो इसमें आपके डॉक्टर के साथ में बैठ के एक टीम बैठती है, बेरियाट्रिक टीम, जिसमें कहा जाता है, जिसमें डाइटिशियन रहते हैं, सर्जन रहते हैं, फिजिशियन रहते हैं, साइकोलॉजिस्ट रहता है, आपकी जेनेटिक हिस्ट्री को पूछा जाता है, और ये सब मिलके एक, एक प्लान बनाते हैं आपके लिए, ताकि आपको वेट लॉस सर्जरी हो और आपका वेट लॉस अच्छा रहे और आपका आगे का जीवन बहुत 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 अच्छा है।
बिल्कुल, कोई मरीज होंगे जिन्हें ये सर्जरी करनी होगी, उन्हें क्या संदेश देना चाहोगे कि मतलब किस आ, मतलब कितनी सेफ है, किस हद तक ये सेफ है, कैसे किया जा सकता है इस बारे में?
देखिए, मैंने आपको बताया कि दूरबीन की शस्त्रक्रिया काफ़ी हद तक या काफ़ी हद तक बहुत सेफ सर्जरी है। अगर कोई कॉम्प्लिकेशन रेट देखते हैं तो ओपन की सर्जरी से अगर अपन कंपेयर करें तो काफ़ी काफ़ी कम है, वन परसेंट कॉम्प्लिकेशन का रेट है। जितनी अच्छी दूरबीन रहेगी उतनी अच्छी शस्त्रक्रिया होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। और आजकल अच्छी अच्छी फोर के एच डी, जैसे अपना एप्पल का मोबाइल रहता है, हम अपने एप्पल के मोबाइल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं ताकि वो लॉन्ग टर्म चले, अच्छा दिखे, अच्छा सुनाई पड़े। सेम चीज़ इसमें रहते हो। तो अच्छे अच्छे अस्पताल इनमें काफ़ी निवेश कर रहे हैं और अच्छी अच्छी दूरबीन की प्रक्रिया है और ये काफ़ी सरल और अच्छी प्रक्रिया है और सेफ सर्जरी है। मैं चाहूँगा कि अगर किसी मरीज को कोई बीमारी, इनमें से निम्नलिखित कोई भी बीमारी है तो वो ज़रूर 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 दूरबीन की शस्त्रक्रिया से ही आगे जाए रादर देन ओपन सर्जरी।
बिल्कुल, बहुत बहुत अच्छी जानकारी जो है हमारे दर्शकों को आपने दी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद।
अ, हमारे साथ थे केयर हॉस्पिटल के डॉक्टर .प्रशांत भोवते, इन्होंने हमें दूरबीन की सर्जरी के बारे में जो है बहुत अच्छी जानकारी दी। जिनको भी इसकी भ्रांतियाँ होगी वो अभी सब क्लियर हो चुकी है। ऐसे ही और डॉक्टर से हम मिलेंगे और जानेंगे अन्य, अ, जानकारी के साथ, अन्य बीमारियों की जानकारी हम आपको पहुंचाते रहेंगे। देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।
Audio Jungle. Audio Jungle.